श्री कृष्ण गौशाला मोहलई में गौ सेवा समिति द्वारा की गई गौ सेवा 200 दिन पूरा होने पर गौवंशों को यहाँ पर छप्पन भोग खिलाया गया।
गौ सेवा समिति द्वारा लगातार गौ माता की सेवा की जा रही है, जिसमें गौ सेवा समिति द्वारा रोजाना रात में गौ माता को रोटियाँ खिलाई जाती है। इसी कड़ी में समिति के आज 200 दिन पूरे होने पर गौ माता के साथ उत्सव मनाने और इस पल को यादगार बनाने गौ सेवा समिति द्वारा durg के मोहल्ला स्थित श्री कृष्ण गौशाला में पहुंचकर गौ माताओं को छप्पन भोग आहार निर्मित कर उनको परोसा गया। इस संबंध में गौ सेवा समिति के अध्यक्ष अभिजीत पारख ने बताया, हमारे द्वारा लगभग 200 रोटी रोज गौ माता को खिलाई जाती है, जिसका 200 दिन पूरा होने पर durg शहर में पहली बार गौ माता के लिए छप्पन भोग का आयोजन किया जा रहा है। साथ ही उन्होंने बताया कि आम जनता से इस कार्यक्रम में शामिल होने की अपील हमने की है ताकि उनका और मनोबल बढ़े और जल्द ही वह इस कार्य को एक हजारवें दिन मना सके।
ये जो है छप्पन भोग का आयोजन durg शहर में पहली बार हुआ जा रहा है। आ, हमारी क्या है जैसे कि डेली रात के 200 रोटियों की सेवा चल रही है। हम लोग लगातार एक सौ निन्यानवे दिन अभी तक करते हैं। रोज क्या है रोटियाँ खिला रहे हैं गौ माता को और बेजुबानों को बिस्किट टोस्ट और गुड़ अगर भी खिला रहे हैं डेली। तो ये जो है हमारा 200 दिन आज कंप्लीट हुआ है तो उस 200 दिन को स्पेशल बनाने के लिए आज हम आए गौशाला जहाँ पे हम पूरे गौ माता के लिए छप्पन भोग का आयोजन कर रहे हैं।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.